गुड मॉर्निंग बेटा, आज हम हिंदी विषय के बारे में पढ़ेंगे और अपनी किताब भाषा अभ्यास में से कुछ कार्य करेंगे। ये कार्य आपका जो लेसन हमने भाषा माधुरी में समझदार अजय पाठ नंबर तीन किया था, उसी का अभ्यास कार्य है। ठीक है बेटा, तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। देखिए बेटा, सबसे पहले हमारा पेज नंबर सात, उसका हेडिंग नंबर दो। बाईं ओर दिया गया शब्द पढ़िए, उसे दाईं ओर के शब्दों में से ढूंढकर उस पर घेरा लगाइए। यहाँ पर नीचे देखिए बेटा, आपको बाईं ओर कुछ शब्द दिए गए हैं और इसी तरह दाईं ओर भी कुछ शब्द दिए गए हैं। सबसे पहले आपने बाईं ओर के शब्द को पढ़ना है, तो चलिए हम पढ़ते हैं। का म काम। अब जो दाईं ओर आपको तीन तीन शब्द दिए गए हैं, उन तीनों को हम पढ़ेंगे। ना म नाम, का न कान, का म काम। तो देखिए, जो हमने पहले बाईं ओर पढ़ा था काम, वो शब्द कहाँ पर है? तीसरे नंबर पर लिखा हुआ। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसके ऊपर घेरा लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पे आपके काम शब्द के ऊपर घेरा लगा हुआ है। इसी तरह से बेटा आपने बाकी के इन सबको पूरा करना है। ये बहुत आसान है, आप इसको आराम से कर सकते हो। अब अगला हेडिंग देखिए, हेडिंग नंबर तीन। गोले में दिए गए वर्ण में आ मात्रा लगाकर खाली जगह में लिखिए व नए शब्द बनाइए। यहाँ पे देखो बेटा, नीचे आपको कुछ फूल दिए गए हैं। फूल के बीच में एक अक्षर लिखा हुआ है और नीचे कुछ शब्द लिखे गए हैं जो कि अधूरे हैं। हमने हेडिंग के अकॉर्डिंग क्या करना है, ऊपर वाले शब्द को नीचे लाकर लिखना है और साथ में उसके आ की मात्रा लगानी है। एक आपको करके दिया गया है, हम दूसरे से शुरू करते हैं। देखिए फूल के बीच आपको क्या लिखा हुआ गया है, यहाँ पर लिखा हुआ है च। अब नीचे देखिए इसकी पत्तियों में क्या लिखा हुआ है, डैश लाख लाख। अब लाख तो कुछ नहीं होता बेटा, ये तो शब्द अधूरा है। तो हम इसको पूरा करने के लिए क्या करेंगे, ऊपर जो च लिखा हुआ है उसको हम नीचे लिख देंगे और साथ में उसके लगा देंगे आ की मात्रा, तो वो शब्द बन जाएगा चालाक। तो इस तरह से ये शब्द हमारा पूरा हो गया। इसी तरह से अगला शब्द देखिए, डैश व ल वल। अब वल तो कुछ नहीं होता, तो हम क्या करेंगे, च को नीचे लिख देंगे इसके साथ और साथ में लगा देंगे आ की मात्रा, तो वो क्या बन जाएगा, चा व ल, चावल। देखो चावल शब्द तो होता है, तो इस तरह से ये शब्द भी हमारा पूरा हो गया। इसी तरह से बेटा आपने ये बाकी के जो फूल है, इसी तरह आपने इन फूलों को भी पूरा करना है। ओके बेटा, अब हम देखते हैं अपना अगला पेज। देखिए बेटा, आपकी हेल्प के लिए मैंने दो फूल और पूरे कर दिए हैं। अब बाकी के जो तीन फूल रह गए हैं उनको आपने पूरा करना है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं।
अगला हेडिंग देखिए बेटा, नंबर पाँच, समान लय वाले शब्द लिखिए। समान लय वाले शब्द बेटा वह शब्द होते हैं जिन शब्दों के अंत में समान ध्वनि अर्थात समान आवाज़ आती है। उनके आगे वाले अक्षर भिन्न होते हैं, लेकिन पीछे वाले अक्षर समान होते हैं और उनकी आवाज़ भी पीछे से एक जैसी आती है। देखिए, जैसे यहाँ पे आपको शब्द दिया गया है ताला ताला। अब आपने इसके दो समान लय वाले शब्द बताने हैं, तो इसका शब्द आएगा माला, माला, और दूसरा जाएगा काला, काला। तो हमारे शब्द बन गए ताला, माला, काला। अब देखिए, इन तीनों शब्दों के अंत में समान आवाज़ आ रही है, अर्थात ला। इन तीनों शब्दों के अंत में ला आवाज़ आ रही है, तो हम इन तीनों शब्दों को कहेंगे कि ये तीनों शब्द क्या हैं, समान लय वाले शब्द। हाँ जी बेटा, अब अपनी स्क्रीन पर देखिए, मैंने इन शब्दों के समान लय वाले शब्द लिख दिए हैं। इनको पढ़ते हैं। ताला, माला, काला, झरना, भरना, डरना, हमला, गमला, कमला, मटका, लटका, पटका, आग, भाग, जाग, सजाना, बजाना, खजाना, पकड़ा, अकड़ा, जकड़ा। तो इस तरह से आपने बेटा इन शब्दों को लिखकर ये काम पूरा करना है। ओके बेटा, अब हमारा नेक्स्ट हेडिंग देखिए। अगला हेडिंग देखिए बेटा, सही वर्ण पर आ मात्रा लगाकर शब्द लिखिए। नीचे बेटा आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, लेकिन उसमें आ की मात्रा नहीं, तो वो मात्रा हमने लगानी है, लेकिन हमने ये देखना है कि वो मात्रा किस वर्ण के साथ लगेगी। देखिए शुरू करते हैं, ग ल गल। अब गल तो कुछ नहीं होता, तो हम क्या करेंगे, ग के साथ आ की मात्रा लगाकर देखते हैं क्या शब्द बनता है। ये शब्द बनेगा गा ल, गाल। देखो गाल, गाल तो शब्द होता है ना, ये आपके शरीर के एक अंग का नाम है गाल, तो हम ग के साथ आ की मात्रा लगाकर ये शब्द पूरा कर देंगे। आगे देखिए क न कन। अब कन कुछ नहीं होता, तो हम क्या करेंगे, क के साथ मात्रा लगाकर देखेंगे, का न कान। कान भी हमारे शरीर के एक अंग का नाम है, तो ये भी शब्द ठीक है। तो इसका क्या बन जाएगा, कन से क्या बन गया, का न, कान। ओके बेटा, तो इस तरह से बाकी के जो शब्द रह गए हैं बेटा, इन पर आपने मात्रा लगाकर देखनी है, आ की मात्रा लगाकर देखना है आपने कि किस वर्ण के साथ लगाने से वो शब्द ठीक से बन जाएगा। ओके बेटा, तो अब आप ये दोनों पेज अपनी किताब पर पूरा करेंगे, फिर इनको याद भी करना है आपने। ओके बेटा, थैंक यू.